Delhi NCR में बीते कुछ दिनों से जो प्रदूषण की स्थिति बनी हुई थी उसमें थोड़ी सी राहत ज़रूर मिली है, क्योंकि यहाँ पर बारिश हुई है, हल्की हवा भी चली है, लेकिन ये समस्या का स्थायी समाधान नहीं है। थोड़ी राहत यहाँ पर मिल गई है, लेकिन चुनौतियाँ काफ़ी सारी हैं इसको लेकर। और इसी को लेकर जो Delhi NCR में प्रदूषण के हालात हैं उस पर सुप्रीम कोर्ट में सुनवाई हुई। यहाँ पर प्रदूषण कम करने के लिए सभी राज्य व्यवहारिक समाधान लेकर आएँ, ये कहा गया कोर्ट की तरफ से। हम लोगों को मरने देने की इजाज़त नहीं दे सकते हैं। मुख्य सचिव सभी कदम यहाँ पर उठाएं, अन्यथा उन्हें यहाँ बुलाया जाएगा। और ऑड इवन का भी यहाँ पर जिक्र हुआ। ऑड इवन का केवल न्यूनतम प्रभाव होगा, तेरह प्रतिशत ये कहा गया। बैठकें हो रही हैं लेकिन ज़मीनी स्तर पर कुछ नहीं हो रहा है। पराली की आग रोकनी होगी, हमारे हस्तक्षेप करने के बाद ही चीज़ें क्यों आगे बढ़ती हैं। तो कोर्ट में आज इसको लेकर सुनवाई हुई थी, जिसमें कोर्ट की टिप्पणियां जो है वो सामने आई हैं। और ये भी साथ में कहा गया कि क्या केंद्र पराली साफ करने वाली मशीनों का पचास प्रतिशत वहन करने के लिए तैयार है। खेत में लगी आग के लिए एफ I R दर्ज करना कोई समाधान नहीं है। कुछ प्रोत्साहन या जुर्माना लगा सकते हैं, जैसे कि जो लोग पराली जलाते हैं उन्हें अगले साल एम एस पी नहीं मिलेगा। इन तमाम चीज़ों का पर जो है वो कोर्ट में बातों का जिक्र किया गया। हमारे सहयोगी Ashish Bhargava इस पर हमारे साथ जुड़ रहे हैं ज़्यादा जानकारी के लिए। आशीष, ये समस्या जो है ये अब कई साल हो गए हैं, इस पर चर्चा होती रहती है। कोर्ट ने भी यहाँ पर कहा कि उनके निर्देश का इंतजार आखिर क्यों किया जाता है।
जी बिल्कुल, देखिए सुप्रीम कोर्ट ने साफ कर दिया है कि क्योंकि सरकारें अपनी अपनी योजना बता रही थी, इवन ओड की बात हो रही थी, दिल्ली सरकार बता रही थी कि वो कृत्रिम बारिश करना चाहती है लेकिन केंद्र सरकार की इजाज़त लेनी होगी, वो तमाम चीज़ें थी। तो सुप्रीम कोर्ट ने कहा कि आप प्रैक्टिकली हल निकालिए इन सब चीज़ों का। हम नहीं चाहते कि हम कोई आदेश जारी करें और फिर सरकारें बाद में ये कहें कि क्योंकि सुप्रीम कोर्ट ने उन्हें रोक दिया था इसलिए वो इसे लागू नहीं कर पाए। कोई कमेटी भी नहीं बनाना चाहते क्योंकि सारी जिम्मेदारी कमेटी पर आ जाएगी, इसलिए सरकारें खुद आगे बढ़े, खुद साल दर साल ये प्रॉब्लम नहीं चलनी चाहिए, लॉन्ग टर्म जो सोल्यूशन है वो सामने आना चाहिए। और इसके लिए सुप्रीम कोर्ट ने सख्ती दिखाई है, कहा कि लोगों को मरते हुए मरने देने की इजाज़त हम नहीं दे सकते कि वो मर जाएँ। और ये एक बड़ी बात है यहाँ पर। और उन्होंने साफ किया है कि सुप्रीम कोर्ट अभी फ़िलहाल इसको मॉनिटरिंग करेगा। इक्कीस नवंबर को अगली सुनवाई है। कहा है कि सब मिलकर बैठकर हल निकालें और जो पंजाब में पराली जलाने की जो घटनाएं हो रही हैं दूसरे राज्यों में भी, उसका भी हल निकालें और ये देखें कि किस तरीके से इसे रोका जा सकता है, प्रोत्साहन करके रोका जा सकता है या फिर जुर्माना लगाकर डरा कर रोका जा सकता है। ये तमाम चीज़ें उन्होंने कही है। काफ़ी महत्वपूर्ण ये हियरिंग है। उन्होंने एक और बड़ी बात कही है कि अभी तो बारिश हो गई है, लगता है लोगों की प्रार्थना सुन ली है, लेकिन इसके लिए सरकार को कोई भी शुक्रिया नहीं है। तो जाहिर तौर पर सुप्रीम कोर्ट ने पिछली बार भी कहा था कि क्यों मौसम के सुधरने का इंतज़ार हम कर सकते करते हैं, सालों साल ये प्रॉब्लम होती है, ये दूर होनी चाहिए। इसलिए कि बड़ा मामला था कि सुप्रीम कोर्ट ने इसे लिया है, लेकिन बहुत साल से सुप्रीम कोर्ट करीब पिछले सात साल से इस मामले में उलझा हुआ है। आदेश आदेश जारी होते हैं, इसलिए आज जैसे संजय किशन कौल ने किया, मीटिंगें होती हैं, आयोग बनते हैं, रिपोर्टें आती हैं, लेकिन हल नहीं निकलता। ये सबसे बड़ी बात है और लगता है इस बार सुप्रीम कोर्ट इस मामले का परमानेंट हल निकालना चाहता है। जी
तो यहाँ पर जो सरकारें हैं उनकी तरफ से क्या इसमें हल को लेकर सुझाव यहाँ पर आशीष कुछ दिए गए कि क्या इसका सोल्यूशन हो सकता है, कैसे निजात मिल सकती है प्रदूषण से, क्योंकि वजहें तो अब लगभग सबको मालूम है किन वजह से होता है प्रदूषण।
जी बिल्कुल, देखिए सब अपनी अपनी सलाह दे रहे हैं। सुप्रीम कोर्ट ने देखा भी है, दिल्ली सरकार ने भी एफिडेविट दाखिल किया, वो बता रहे हैं क्या क्या कदम उठा रहे हैं। पंजाब सरकार ने भी कहा है कि सरकार केंद्र सरकार से फंड की ज़रूरत है। तो तमाम चीज़ें हैं, लेकिन सुप्रीम कोर्ट ये कह रहा है कि ये समाधान को प्रैक्टिकल समाधानों में बदलने चाहिए। पराली जलाई, उन पर एफ I R दर्ज हो गई, बाद में सरकार एफ I R वापस ले ले, तो ये कोई प्रैक्टिकल समाधान नहीं है। तो निश्चित तौर पर सुप्रीम कोर्ट ये भी कह रहा है कि हम एक्सपर्ट नहीं हैं जो इस तरह की बात करें। आपके पास तमाम साधन हैं, सरकारें की जिम्मेदारी भी ये है, उनके पास टेक्निकल एक्सपर्ट भी हैं, विशेषज्ञ भी हैं, हर तरीके की उनके पास चीज़ें हैं और आंकड़े भी हैं। तो ऐसे में वो क्यों नहीं व्यवहारिक कदम उठाकर लाते हैं, क्यों अदालती आदेश का वो इंतज़ार करते हैं? ये सबसे बड़ी बात सुप्रीम कोर्ट ने कही है और सरकारों पर ही छोड़ा है कि सरकार ही इस काम को आगे बढ़ाए और जहां ज़रूरत पड़ेगी वहां सुप्रीम कोर्ट आदेश दे देगा। ये काफ़ी महत्वपूर्ण कदम सुप्रीम कोर्ट का है।